दोस्तो अगर आपके सामने अलग अलग रंग के गैस सिलेंडर रख दिये जाएं तो क्या आप सिरुफ उन सिलेंडर के रंग को देखकर ये बता सकते हो कि उनमें कौन सी गैस होगी अगर आपका जवाब ना में है तो ये वीडियो देखने के बाद आप आसानी से ये बता सकते हो कि कौन से रंग के सिलेंडर में कौन सी गैस होती है तो चलिए शुरू करते हैं जैहिन दोस्तो मैं परवीन शर्मा और आप देख रहे हो सिंपल हिंदी फैक्ट दोस्तो क्या आप सिर्फ सिलेंडर का रंग देख कर ये बता सकते हो कि उस सिलेंडर में कौन सी गैस है आपकी जानकारी के लिए बता दूँ कि अलग अलग गैस के लिए अलग अलग रंग निर्धारित किया गया है और ऐसा इसलिए किया गया है कि गैस सिलेंडर का अधिक उपयोगोने के कारण काफी बार उस सिलेंडर पर लिखा गैस का नाम मिट जाता है जिसे ये पहचानने में प्रेशानी होती है कि उस सिलेंडर में कौन सी गैस है तो दोस्तो इस समश्या के समाधान के लिए हर एक गैस को एक अलग रंग दिया गया है ताकि हम जाने अन जाने में होने वाले आद्सों से बच सके और यदि हमें कहीं जरूरत पड़े तो भी हम उसे देख कर उसको पहचान जाए दोस्तो आमतोर पर इन 6 गैसों का बंडारन सिलेंडर में किया जाता है एक लपीजी, दो आक्सीजन, तीन कारवंडाई आकसाइड, चार हीलियम, पांच नाइट्रोजन और छे नाइट्रस आकसाइड आईए जानते हैं बारी बारी से इनके बारे में दोस्तो लाल रंग के सिलेंडर तो आप सबने देखे होंगे और आप जानते भी होंगे कि इसमें कोन सी गैस होती है चलो फिर भी बता देता हूँ लाल रंग के सिलेंडर में पेट्रोलियम गैस बरी जाती है जिसका इस्तेमाल हम खाना बनाने के लिए करते हैं लेकिन क्या आप ये जानते हैं कि इस गैस को लाल रंग ही क्यों दिया गया दोस्तो लाल रंग खत्रे का संकेत होता है और खाना पकाने वाले गैस सिलेंडर में LPG गैस होती है जो अत्यादिक जौलनशील होती है इसलिए इसको लाल रंग दिया गया है नमबर दो सफेद रंग के सिलेंडर दोस्तो आपने बहुत सारी जगहों पर सफेद रंग का सिलेंडर भी देखा होगा सफेद रंग के सिलेंडर में आक्सिजन गैस बरी होती है इस तरह के सिलेंडर अधिकतर अस्पताल के अंदर देखने को मिल जाते हैं क्योंकि वहाँ पर मरीजों को आक्सिजन की जुरुत पढ़ती रहती है दोस्तो सफेद रंग शान्ति का परतिक होता है तो इसलिए ओक्सिजन गैस के लिए सफेद रंग को चुना गया नमबर 3 ग्रे कलर की सिलेंडर ग्रे कलर की सिलेंडर में कार्बंडाई आक्साइड गैस बरी जाती है पिर्थवी के सभी सजीव सांस लेने की दोरान कार्बंडाई आक्साइड गैस का त्याग करते हैं जबकि हरे पेड़ पोदे परकास संसलेशन की क्रिया करते समय इस गैस को ग्रहन करते हैं और कार्बो हाइटरेट का निर्मान करते हैं तो दोस्तो इस परकार कारबंडा या अक्साइड भी उतनी ही ज़रुरी है जितने की ऑक्सीजन वैसे इस गैस का इस्तेमाल आग बुजाने के रूप में भी किया जाता है या फिर प्रियोग शाला में भी इसका इस्तेमाल किया जाता है दोस्तो बूरे रंग के सिलेंडर वैसे तो देखने में बहुत कम मिलते हैं लेकिन इस तरह के सिलेंडर भी होते हैं इस तरह के सिलेंडर अधिकतर फैक्ट्रियों में इस्तेमाल होते हैं या फिर प्रियोग सालाओं में इनका इस्तेमाल किया जाता है ब्राउन या बूरे रंग के सिलेंडर में हीलियम गैस बरी होती है दोस्तो मोसम का पता लगाने के लिए बैलूनों में हीलियम गैस का उपयोग किया जाता है नमबर पांच, काले रंग के सिलेंडर दोस्तो काले रंग के सिलेंडर में नाइट्रोजन गैस बरी जाती है इस गैस का उप्योग हवाई जाज के टायरों में हवा बरने के लिए किया जाता है वैसे आजकल इस गैस का उप्योग गाडियों के टायरों में हवा बरने के लिए भी किया जा रहा है ये गैस काफी ठंडी होती है जिससे गाड़ी के टायर लंबे सफर के दोरान भी गरम नहीं होते हैं और उनकी गुणवत्ता लंबे समय तक बनी रहती है दोस्तो नीले रंग के सिलेंडर आपको बहुत कम देखने को मिलते हैं लेकिन इस तरह के सिलेंडर भी होते हैं इनमें एक अलग तरह की गैस बरी जाती है नीले रंग के सिलेंडर में नाइटरस आकसाइड गैस बरी जाती है दोस्तो इस गैस को लाफिंग गैस के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इस गैस को सूंगने के बाद आदमी हसता रहता है इसलिए इसको लाफिंग गैस का नाम दिया गया है तो दोस्तों अब आप समझ गए होगे कि कौन सी गैस के लिए कौन से रंके सिलेंडर का उपयोग किया जाता है उमीद करता हूँ वीडियो आपको पसंदाई होगी बने रहे हैं हमारे साथ ऐसी ही रोचक जानकारियों के लिए जै हिंद जै भारत